देखिए, जातिगत जनगणना को लेकर के बिहार में बवाल तो चल ही रहा था, तो क्या इसका जो है बवाल पूरे देश में होने वाला है? जिस तरह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रखर होकर के बोलते हैं कि जातिगत जनगणना हम बहुत पहले से चाहते थे और लालू प्रसाद यादव जातिगत जनगणना को पहले से चाहते थे। बता दूं कि आज जो जातिगत जनगणना को लेकर सर्वदलीय बैठक होने वाली है वो मुख्य तीन बातों का बहुत ही जबरदस्त जो रहेगा उस पर नजर रहेगा। क्या चिराग पासवान को जातीय जनगणना की सर्वदलीय बैठक में बुलाया जाता है? पहला सवाल। दूसरा सवाल, क्या मुकेश सहनी भी आते हैं जातिगत जनगणना की सर्वदलीय बैठक में? और क्या भारतीय जनता पार्टी पिछले बार की तरह इस बार भी क्या कोई जूनियर लीडर को भेज करके सर्वदलीय बैठक में एक प्रकार से अपने आप को पीछा छुड़ाने की कोशिश करेगी? बहरहाल नमस्कार, मेरा नाम पंकज है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। अभी हम संवाद भवन के आसपास, देखिए संवाद भवन यहाँ पर है और यहीं पर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में जो है जातिगत जनगणना का आज सर्वदलीय बैठक है। और आपको बता दूं कि जातिगत जनगणना बहुत लंबे अरसे से मांग चल रही है, उसमें तीन जो ऐसी बातें हैं जिस पे सबकी नजर रहेगी, इसकी पूरी बिहार में नहीं पूरे देश पर चर्चा है। पहला सवाल यह है कि क्या चिराग पासवान सर्वदलीय बैठक में शामिल होंगे, क्योंकि जिस तरह से जब प्रधानमंत्री के से, से मिलने के लिए मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक डेलीगेशन टीम जाती है बिहार की, उसमें तेजा नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव होते हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार होते हैं, भाजपा से जनक राम होते हैं, हम पार्टी से जीतन राम मांझी होते हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, और मुकेश सहनी भी रहते हैं वीआईपी पार्टी से, और चिराग पासवान को उस डेलीगेशन में नहीं शामिल किया जाता है। तो देखने वाली बात होगी कि क्या आज चिराग पासवान इस सर्वदलीय बैठक में शामिल होंगे। जिस तरह से मुख्यमंत्री और चिराग पासवान के रिश्तों में खटास बताया जा रहा है कि, कि व्यक्तिगत संबंध अच्छे नहीं है, तो क्या चिराग पासवान को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बुलाएंगे इस सर्वदलीय बैठक में? दूसरी सवाल ये रहेगी कि क्या मुकेश सहनी इस सर्वदलीय बैठक में शामिल होंगे, क्योंकि उनके जो है कोई भी सदस्य सदन में नहीं है। वो खुद मुकेश सहनी कुछ ही महीनों के लिए, यूं कहें कुछ दिन के लिए ही सदन के सदस्य हैं। तो जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के दबाव में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने चिरा मुकेश सहनी को मंत्री पद से बर्खास्त किया था, तो क्या आज मुकेश सहनी इस सर्वदलीय बैठक में शामिल होंगे या नहीं, इस पे भी बहुत तेज चर्चा है। और देखने वाली बात होगी कि क्या आज जो चार बजे शाम में बैठक होने वाली है सर्वदलीय, उसमें मुकेश सहनी जो कि वीआईपी के सुप्रीमो हैं, वो इस बैठक में शामिल होंगे कि नहीं। और तीसरी सबसे बड़ी चर्चा ये है कि जब प्रधानमंत्री से बिहार की एक डेलीगेशन टीम जाती है मिलने के लिए जातिगत जनगणना को लेकर के, तो भारतीय जनता पार्टी के तरफ से जनक राम जाते हैं। वही जनक राम जो कि कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी में सबसे जूनियर लीडर हैं और जूनियर मंत्री हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी से आज कोई सीनियर लीडर इस बैठक में शामिल होंगे कि नहीं? क्योंकि जिस तरह से केंद्र सरकार के द्वारा नकार दिया गया कि हम जातिगत जनगणना नहीं कराएंगे, इसमें कुछ प्रशासनिक बाधाएं हैं, क्या तो देखना होगा कि क्या आज कोई जूनियर लीडर आता है या फिर सीनियर लीडर आता है।
जूनियर लीडर आने आने का मतलब यह है कि क्या भारतीय जनता पार्टी जो बिहार के लोग हैं वो लगातार कहते रह रहे हैं कि हमने जातिगत जनगणना का विरोध कब किया, और एक तरफ कहते हैं कि हम जात की नहीं गिनती चाहते, हम अमीर और गरीब की गिनती चाहते हैं और हमारे लिए दो ही जाति है, अमीर और गरीब। ये बात मुख्य संजय जायसवाल, डॉक्टर संजय जायसवाल कह चुके हैं, जो कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं बिहार प्रदेश के। तो देखने वाली बात यह होगी कि क्या आज भारतीय जनता पार्टी से बिहार से कोई सीनियर लीडर आते हैं कि नहीं। अगर सीनियर लीडर नहीं आते हैं तो एक तरफ से यह माना जाएगा कि मुख्यमंत्री को जिस तरह से कॉन्फिडेंस में रखा गया, एक वक्त था ऐसा कि जातिगत जनगणना में बीजेपी और जेडीयू में भारी घमासान चल रहा था कि क्या जेडीयू और बीजेपी फिर से अलग हो जाएगी, क्या सरकार बिहार में गिर जाएगी, क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी प्रसाद यादव में जिस तरह से नजदीकियां बढ़ रही थी, कयास ये लगाए जा रहे थे कि जातिगत जनगणना में बिहार सरकार को संकट है और कहीं ना कहीं तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सुर मिले हुए थे, तो ये कयास लगाया जा रहा था कि क्या चाचा और भतीजे एक साथ आएंगे। तो बता दूं कि आज जो तीन बातें हैं उस पर बहुत ही प्रमुखता से नजर रहेगी, सबकी नजर रहेगी, बिहार ही नहीं पूरे देश की नजर रहेगी। पहला, चिराग पासवान इस सर्वदलीय बैठक में शामिल होंगे कि नहीं। दूसरा, मुकेश सहनी इस सर्वदलीय बैठक में शामिल होंगे कि नहीं, क्योंकि दोनों पार्टी के एक भी सदस्य नहीं है सदन में। और तीसरा कि भारतीय जनता पार्टी से कोई सीनियर लीडर इस बैठक में शामिल होंगे कि नहीं। अगर नहीं होते हैं तो क्या बिहार में जो है जेडीयू और बीजेपी में जिस तरह से कहा जा रहा है कि एनडीए में सब कुछ ठीक है, अब देखने वाली बात होगी कि आज शाम चार बजे बैठक होनी है तो क्या सब कुछ ठीक रह पाता है। बहरहाल आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।